हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आप अपने iPhone में safety check कैसे कर सकते हैं। अगर आपके iPhone में iOS 16 प्लस है तो आप देख सकते हैं कि आपके iPhone में कौन-कौन सी एप्लीकेशन क्या-क्या चीज़ यूज़ कर सकती है। फॉर एग्जांपल, कोई एक एप्लीकेशन है, कोई वाईफाई का यूज़ कर सकती है, ब्लूटूथ का यूज़ कर सकती है, लोकेशन एक्सेस कर सकती है। तो आप अपने iPhone में अपने हिसाब से safety check कर सकते हैं। अगर कोई एप्लीकेशन आपको डाउटफुल लगे तो उसमें से आप वो परमिशन वगैरह रिमूव भी कर सकते हैं। तो उसके लिए इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिए। आप देख रहे हैं Techie Prashant, तो चलिए देखते हैं। अब हम देखते हैं कि आप अपने iPhone के अंदर safety check कैसे यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके iPhone के अंदर iOS 16 है तो उसमें एक safety check का फीचर्स दिया गया है। बेसिकली ये safety check में होता क्या है कि आप देख सकते हैं कि आपने अपने iPhone के थ्रू, आईडी के थ्रू कित कितने लोगों को कौन-कौन सी परमिशन दे रखी है और कौन-कौन सी ऐप आपके iPhone में से क्या-क्या चीज़ें यूज़ कर रही है। फॉर एग्जांपल, कौन-कौन सी ऐप वाईफाई यूज़ कर रहे हैं, ब्लूटूथ यूज़ कर रहे हैं, कितनी परमिशन दे रखी है, वो सब आप वो safety check में देख सकते हैं। तो safety check करने के लिए आपको जाना होगा सेटिंग्स में, और आपके iPhone में iOS 16 अपडेट होना चाहिए तभी आपको सेटिंग्स मिलेगा। और यहाँ से आपको जाना है प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी, और यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे मिलेगा आपको safety check का ऑप्शन, आपको टैप करना है। और यहाँ से आप देख सकते हैं कि इमरजेंसी रीसेट, अगर आपको लगता है कि आपकी जो सेफ्टी जो है एक्सेस वगैरह रिस्क में है और इमरजेंसी में आप सारा सेटिंग यहाँ से रीसेट कर सकते हैं, तो आपने जितनी भी एप्लीकेशन को अलग-अलग परमिशन वगैरह दे रखी है वो सारा रीसेट हो जाएगा। अगर आप चाहें तो यहाँ से चेक कर सकते हैं कि कौन-कौन सी दे रखी है परमिशन वगैरह, तो अपने हिसाब से कोई इंडिविजुअल सेटिंग भी आप ऑफ कर सकते हैं। और यहाँ पे ये बटन दिया गया है, आप जब भी चाहें तो उसे कोई भी स्टेप पे आप अगर रुकते हैं और डायरेक्टली आप होम पेज पे जाना चाहते हैं तो डायरेक्टली भी आप जा सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि हर एक चेक का जो स्टेप वगैरह है वो आपको कंप्लीट ही करना है। तो अभी हम देखते हैं कि आप कैसे वो सारा मैनेज कर सकते हैं, शेयरिंग और एक्सेस जो एप्लीकेशन की होती है वो कैसे आप चेक कर सकते हैं। उसके लिए यहाँ पे टैप करना है। जैसे ये टैप करेंगे तो आप यहाँ पे इंफॉर्मेशन देख सकते हैं कि एक तो एक दो, बेसिकली यहाँ पे दो चीज़ होगी। एक तो वो रिव्यू पीपल, यहाँ पे आपको ये बताएगा कि आपने कितने कितने लोगों को आपको लोकेशन, फ़ोटो वगैरह की एक्सेस दे रखी है। दूसरी ऐप बताएगी तो आपको पता चलेगा कि कौन-कौन सी ऐप आपके फ़ोन में से कौन-कौन से सेटिंग्स यूज़ कर रही है। अगर आप चाहें तो यहाँ पे कैंसिल कर सकते हैं। क्विक एग्जिट करेंगे तो डायरेक्टली होम पेज पे चले जाएंगे, सेटिंग्स में से भी बाहर चले जाएंगे।
अभी मुझे यहाँ पे टैप करना है कंटिन्यू। कंटिन्यू टैप करेंगे तो यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन आपके फ़ोन में से गैदर करेगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैसेज आ रहा है unable to gather not sharing information. ठीक है, आप फिर से आप बैक जाके कर सकते हैं, कुछ कुछ सिचुएशन में कुछ इन्फॉर्मेशन गैदर नहीं हो सकती। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दो सेटिंग्स है, पीपल और इन्फॉर्मेशन। तो यहाँ पे ये पीपल के हिसाब से बताया है, मीन्स यहाँ पे मुझे बता रहा है कि फॉर एग्जांपल ये एक दो तीन चार, ये चार लोगों को मैंने कुछ कुछ एक्सेस दे रखी है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक यूज़र है, यहाँ पे छोटे से आप टेक्स्ट में देख सकते हैं कि फाइंड माई शेयर कैलेंडर वगैरह इंफॉर्मेशन दे रखी है। और यहाँ पे दूसरा टैब है इंफॉर्मेशन, तो यहाँ पे रिवर्स है। फॉर एग्जांपल ये तीन एप्लीकेशन है, find my share calendar and share note. तो वो कितने लोगों को यहाँ पे दिखा रहा है कि दो लोगों को ये परमिशन दे रखी है, शेयर कैलेंडर चार लोग यूज़ कर रहे हैं, मेरी शेयर नोट दो लोग यूज़ कर रहे हैं। तो आप या तो पीपल के हिसाब से या तो इन्फॉर्मेशन के हिसाब से चेक कर सकते हैं। अभी मुझे यहाँ पर देखना है कि इस यूज़र को मैंने कितनी परमिशन वो कौन कौन सी एक्सेस दे रखी है, तो मुझे ये सिलेक्ट करना है, बाद में मुझे टैप करना है रिव्यू शेयरिंग। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये पर्टिकुलर यूज़र को मैंने find my share calendar share notes ये तीन एक्सेस दे रखी है। यहाँ पे मैं बैक जा सकता हूँ और बैक जाने के बाद मैं दूसरे यूज़र को अभी देख सकता हूँ कि दूसरे यूज़र को मैंने क्या क्या परमिशन दे रखी है। तो उस इस यूज़र को भी मैंने ये तीन परमिशन दे सकती है, दे रखी है। अगर मैं चाहूँ तो ये परमिशन मैं रिमूव कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल अभी मैं चाहूँ, फॉर एग्जांपल मुझे ये नोट्स की एक्सेस नहीं देनी है, तो यहाँ पे मैंने सिलेक्ट कर दिया और यहाँ पे मुझे टैप करना है स्टॉप शेयरिंग। अभी मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मुझे एक्सेस रखनी है, इसलिए मैं कुछ नहीं करूँगा, यहाँ पे बैक चला जाऊँगा। यानी मैं देख लूँगा कि ओके जितने भी यूज़र है वो सब मैंने ऑलरेडी ये परमिशन दे रखी है और मुझे पता है कोई प्रॉब्लम नहीं, तो मैं यहाँ पे मैं स्किप कर सकता हूँ। जैसे ही स्किप कर दिया तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे safety check का जो पहला स्टेप है वो कंप्लीट हो गया। अभी मैं आगे कंटिन्यू करूँगा तो मुझे बताएगा कि कौन-कौन सी एप्लीकेशन मेरे डिवाइस में से क्या-क्या चीज़ यूज़ कर रही है। उसके लिए मुझे यहाँ पे कंटिन्यू करना है। जैसे ही कंटिन्यू किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सारी ऐप आ गई। मीन्स मेरे फ़ोन के अंदर जितनी भी ऐप है वो जो जो यूज़ कर रही है वो सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आ गई। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप देख सकते हैं Google Home, camera connect, M I home. तो यहाँ पे मुझे देखना है कि ये गूगल होम मेरे डिवाइस में से क्या क्या यूज़ कर रहा है, तो मुझे ये इन्फो पे टैप करना है। तो यहाँ पे मुझे पता चल जाएगा कि गूगल होम जो है मेरे फ़ोन में से ब्लूटूथ, लोकेशन, माइक्रोफोन ये एक्सेस कर रहा है। तो अगर मैं चाहूँ तो यहाँ से मैं कोई भी परमिशन रिमूव कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल मुझे लगता है कि मुझे लैन की एक्सेस नहीं देनी है, यहाँ से सिलेक्ट कर दिया, स्टॉप एक्सेस कर दिया, लेकिन मुझे पता है कि ये एप्लीकेशन के लिए ये सब चीज़ें ज़रूरी है, इसलिए मैं इसे रखूँगा। और दूसरा ऑप्शन है मैं इन्फॉर्मेशन के थ्रू भी जा सकता हूँ। यहाँ पे ऐप के थ्रू बताया है और यहाँ पे इन्फॉर्मेशन के थ्रू। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक ब्लूटूथ है, लोकेशन है, माइक्रोफोन है। तो यहाँ पे आपको दिखा रहा है कि ब्लूटूथ कौन-कौन सी एप्लीकेशन यूज़ कर रहा है। यहाँ पे मैं अगर इन्फो में जाऊँगा तो मुझे पता है, बता, पता चल जाएगा कि जो ब्लूटूथ है वो गूगल होम कैमरा, ये इतनी चार एप्लीकेशन ब्लूटूथ को यूज़ कर रहे हैं। मतलब मैं यहाँ पे पर्टिकुलर जो मेरी डिवाइस के अंदर जो भी फीचर्स है, जो भी परमिशन है, उसके हिसाब से जा सकता हूँ। लोकेशन में अगर मैं जाऊँ तो मुझे पता चल जाएगा कि इतनी सारी एप्लीकेशन जो है वो मेरे डिवाइस में से लोकेशन एक्सेस कर रही है। अगर मैं चाहूँ, फॉर एग्जांपल मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे ये इजी कैम जो है वो मुझे, ये क्यों मेरा लोकेशन एक्सेस कर रही है, तो मुझे ये सिलेक्ट करके यहाँ पे उसे स्टॉप एक्सेस दबा देना है, तो उसकी जो एक्सेस है वो निकल जाएगी। और अगर आपको लगता है कि नहीं ये सब सेफ्टी चेक पर प्रॉपर है और जो एप्लीकेशन को जो चीज़ की ज़रूरत है वही यूज़ हो रहा है, तो मुझे यहाँ पे टैप करना है स्किप। तो जैसे ही स्किप टैप कर दिया तो यहाँ पे स्टेप टू भी कंप्लीट हो गया और यहाँ पे मुझे टैप करना है कंटिन्यू। अभी ये तीसरा स्टेप आएगा। ये जो दो मेजर स्टेप थे और तीसरा जो स्टेप है रिव्यू और अकाउंट सिक्योरिटी। तो ये स्टेप के अंदर ये हमारा एप्पल आईडी का पासवर्ड वगैरह के बारे में यहाँ पे बताएगा। तो अगर आप चाहें तो यहाँ पे कंटिन्यू टैप कर सकते हैं या तो डायरेक्टली क्विक एग्जिट भी कर सकते हैं। तो अभी ये मेरे डिवाइस में जो एप्पल आईडी वगैरह है उसकी सिक्योरिटी वगैरह का अभी जो सेटिंग है वो मुझे पूछ रहा है। तो अभी मैं यहाँ पे अपना एप्पल आईडी और पासवर्ड डाल देता हूँ। तो जैसे ही मैंने अपना एप्पल आईडी और पासवर्ड डाल दिया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बता रहा है कि मेरा जो एप्पल आईडी है वो कितने कितने डिवाइस के अंदर यूज़ हो रहा है। तो यहाँ से मैं वो सारी इन्फॉर्मेशन देख सकता हूँ। यहाँ पे इन्फो पे टैप करके वो देख सकता हूँ कि वो डिवाइस कब उसका सीरियल नंबर और एक्स वाई जेड सारी डिटेल्स आपको मिल जाएगी। अगर आपको लगता है कि यहाँ पे कोई डिवाइस अननोन है तो आप उसे सिलेक्ट करके उसमें से वो डिवाइस रिमूव कर सकते हैं, लेकिन मुझे पता है ये सब ठीक है। तो यहाँ पे मैं टैप करूँगा स्किप। तो जैसे स्किप टैप किया तो नेक्स्ट स्टेप पे आ जाएगा। अभी ये बता रहा है कि ट्रस्टेड फ़ोन नंबर, क्योंकि जब भी क्या होता है कि हमारा जो एप्पल आईडी वगैरह जो पासवर्ड वगैरह कभी हम भूल जाते हैं तो अकाउंट को प्रोटेक्ट करने के लिए एक ट्रस्टेड फ़ोन नंबर होना चाहिए। वो फ़ोन नंबर के ऊपर हमें एक रिसीव जो वेरिफिकेशन कोड है वो रिसीव होता है। तो आपको कंफर्म कर लेना है कि ये जो नंबर है वो आपका ट्रस्टेड नंबर है कि नहीं। अगर आप चाहें तो दूसरा नंबर भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। ये प्रॉपर है मेरे लिए तो अभी मैं कंटिन्यू टैप कर रहा हूँ। अभी यहाँ पे एक सेटिंग है update Apple ID password, means आप चाहे तो यहाँ पे अपडेट पासवर्ड को भी अपडेट कर सकते हैं, लेकिन अब अपडेट मुझे नहीं करना है तो मैं टैप करूँगा अपडेट लेटर इन सेटिंग्स। और दूसरा एक है इमरजेंसी एसओएस, मीन्स जब भी आपको इमरजेंसी कॉल करते हैं इमरजेंसी, तो आपको एक इमरजेंसी कॉन्टैक्ट सेट करना होता है कि जब भी आपको एसओएस कॉल करते हैं उस टाइम पे ये यहाँ पे आप देख सकते हैं क्रैश और कोई भी ऐसी सिचुएशन हो तो उस टाइम पे यहाँ पे जो भी नंबर सेट हुआ है उसे वो कॉल लगेगा। तो इसके लिए आप यहाँ से ऐड टैप करके इमरजेंसी कॉन्टैक्ट सेट कर सकते हैं। अभी मैंने ऑलरेडी टैप कर रखा, सिलेक्ट कर रखा है तो मुझे ज़रूरत नहीं है, तो मैं यहाँ पे टैप करूँगा कंटिन्यू।
और अभी ये मुझे पूछ रहा है कि पासकोड आपके डिवाइस में सेट करना है। मेरे डिवाइस में अभी पासकोड सेट नहीं है तो मैं अभी स्किप कर दूंगा क्योंकि अभी मुझे पासकोड की ज़रूरत नहीं है। अभी पूछ रहा है फेस आईडी, मुझे फेस आईडी की भी ज़रूरत नहीं है तो मैं भी उसे स्किप, स्किप कर देता हूँ। और अभी यहाँ पे देख रहे हैं कि सेफ्टी चेक कंप्लीट और यहाँ पे मुझे टैप करना है डन। मतलब आपने अपने हिसाब से जो भी डिवाइस के अंदर सेफ्टी के रिलेटेड चेकिंग थी वो चेकिंग कर ली है। आपको अभी पता चल गया होगा कि आपके डिवाइस में कौन-कौन सी ऐप क्या-क्या चीज़ यूज़ कर रही है। तो ऐसे आप सेफ्टी चेक यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको कोई ऐप के ऊपर डाउट लगता है तो आप वो सेटिंग्स के अंदर जाके वो पर्टिकुलर चीज़ रिमूव भी कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो उसे लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching.